हेलो एवरीवन, राधे राधे। आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ लक्ष्मी दीपक कैसे जलाया जाता है, किस तरह से लक्ष्मी दीपक जलाने की विधि होती है। तो सबसे पहले आप जिस जगह लक्ष्मी दीपक जलाने वाले हैं उस जगह को जो है ना आप हल्दी से इस तरह से लीप लें। आप अपने दरवाजे की दहलीज पर भी लक्ष्मी दीपक जला सकते हैं। आप चाहें तो डेली अपने घर के मंदिर के सामने लक्ष्मी दीपक जला सकते हैं। इस दीपक को जलाने से जो है ना आपके घर में हमेशा बरकत बनी रहती है और आपके घर में धन से संबंधित कभी कोई दिक्कत नहीं आती। तो बरकत देने वाला दीपक जो है ना इसको बोला जाता है। आपको सबसे पहले जगह को हल्दी से या गाय के गोबर से अच्छे से इस जगह को लीप लेना है, यानी इसको शुद्ध कर लेना है। लीपने के बाद जो है ना इसके ऊपर बनाएंगे हम स्वास्तिक। तो हम यहाँ पर लक्ष्मी दीपक जला रहे हैं तो मैं यहाँ पर रोली का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो हल्दी का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर रोली का यूज़ कर रही हूँ। तो रोली से जो है ना हल्की सी आप रोली को गीली कर लें और इस तरह से जो है ना आपको स्वास्तिक ज़रूर बनाना है। इस दीपक को जो है ना स्वास्तिक के ऊपर ही रखा जाता है, तो स्वास्तिक बनाना अनिवार्य है। स्वास्तिक आप जब भी बनाएं हमेशा पूर्ण स्वास्तिक बनाएं, अधूरा स्वास्तिक नहीं बनाया जाता। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा स्वास्तिक बनाना भी दिखाऊंगी कि किस तरह से स्वास्तिक बनाया जाता है। चारों कोनों को इस तरह से आपको फोल्ड मोड़ना ज़रूर है, जिस तरह से मैंने वीडियो में आपको दिखाया है। चारों कोनों पे बिंदियाँ आपको ज़रूर लगानी है। इसके बाद जो है ना ये लाइनें आपको ज़रूर बनानी है, तभी जो है ना आपका स्वास्तिक एकदम पूर्ण माना जाता है। तो इस तरह से आपको स्वास्तिक बनाना है। इस दीपक को जलाने से आपके घर में जो है ना हमेशा बरकत बनी रहेगी और धन संबंधी जो है ना कोई दिक्कत आपके घर में नहीं आने वाली। इस दीपक को आप Lakshmi Deepak जो है ना कहा जाता है और ये दीपक जो है ना आप दिवाली से जलाना शुरू कर सकते हैं। इसीलिए मैंने ये वीडियो जो है ना आपके साथ अभी से शेयर कर दिया है ताकि आप इस वीडियो को देख लें और दिवाली से इस दीपक को जो है ना जलाना ज़रूर शुरू करें। इसके बाद जो है ना स्वास्तिक के ऊपर हमने थोड़े से चावल रख दिए हैं। अब ली है मैंने यहाँ पर तांबे की प्लेट। आप यहाँ पर कांसे की प्लेट का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास तांबे की प्लेट नहीं है। मैंने यहाँ पर बड़ी प्लेट ले ली है, अगर आप छोटी प्लेट लेना चाहते हैं तो आप छोटी प्लेट ले लीजिए, जैसी आपकी इच्छा हो वैसा आप कर सकते हैं। इसके बाद जो है ना मैं यहाँ पर तांबे की प्लेट पर भी स्वास्तिक बना रही हूँ। आप चाहें तो तांबे की प्लेट पर आप लक्ष्मी का मंत्र लिख सकते हैं। तो माता लक्ष्मी का जो मंत्र आपको आता है उस मंत्र को आप तांबे की प्लेट पर लिख लीजिए। बहुत छोटा सा मंत्र है, हो सकेगा तो डिस्क्रिप्शन में जो है ना मैं दे दूंगी आपको। मैं लेकिन यहाँ पर स्वास्तिक बना रही हूँ। अगर आप लक्ष्मी मंत्र नहीं लिखना चाहते तो मेरी तरह इस तरह से स्वास्तिक भी आप ज़रूर बनाएं। अति आवश्यक है स्वास्तिक बनाना, इसका आप ज़रूर ध्यान रखें। इसके ऊपर भी हमने थोड़ा सा चावलों का यूज़ किया है। लक्ष्मी की पूजा में चावल ज़रूर चढ़ाए जाते हैं और आपको जो है ना हमेशा साजे चावलों का यूज़ करना है, टूटे हुए चावलों का यूज़ आपको नहीं करना है। इसके बाद जो है ना आपको लेना है एक पान का पत्ता।
तो इस तरह का पान का पत्ता लेना है, कहीं से भी फटा हुआ पान का पत्ता आपको नहीं लेना है। डंडी ज़रूर तोड़ ले, जिस तरह से मैंने अभी तोड़कर आपको दिखाई है। और इसके बाद इसके ऊपर लिखना है आपको लक्ष्मी का मंत्र। तो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, क्योंकि बोलने में थोड़ा सा अशुद्ध हो जाता है मुझसे, तो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगी कि क्या मंत्र है लक्ष्मी जी का, आप वहाँ से जाकर चेक कर लें। पान के पत्ते पत्ते पर जो है ना लक्ष्मी जी का मंत्र लिखना आवश्यक है, इस बात का आप ध्यान रखें। तो लक्ष्मी की पूजा में विशेषकर पान का पत्ता अनिवार्य होता है। तो इस स्वास्थ्य के ऊपर हमने रख दिया है पान का पत्ता। इसके बाद लेना है आपको दीपक। तो दीपक आप चाहे तो पीतल का ले सकते हैं, आप चाहें तो Lakshmi Deepak के नाम से एक दीपक आता है उसको भी ले सकते हैं, तो आप अपने हिसाब से देख लें। इसके बाद मैंने जो है ना पान के पत्ते के ऊपर थोड़े से चावल रख दिए हैं। और हाँ, आप इसके ऊपर मिश्री भी रख सकते हैं, अगर आपके पास मिश्री नहीं है तो इस तरह से बतासों का भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो भोग आपको ज़रूर रखना है Lakshmi Deepak के साथ, विशेष रहता है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद जो है ना हम यहाँ पर दीपक को, मैंने यहाँ पर कांसे का दीपक लिया है। अगर आपके पास कांसे का दीपक है, बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है, कांसे का दीपक आप ज़रूर यूज़ करें अगर आपके पास है तो। नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आप पीतल के दीपक का भी जो है ना यूज़ कर सकते हैं। बाती का मुख जो है ना आपको उत्तर दिशा की ओर रखना है। उत्तर दिशा के इस तरफ जो है ना भगवान कुबेर का जो है ना स्थान माना जाता है। कहा जाता है कि उत्तर दिशा में जो है ना धन का स्थान माना गया है। तो बाती का मुख जो है ना, जलती हुई जो बाती है उसका मुख आप उत्तर दिशा की ओर रखें। और इस तरह से जो है ना Lakshmi Deepak जलाना है आपको। तेल का जलाना है या घी का जलाना है तो आप चाहें तो तिली के तेल का जला सकते हैं, आप चाहे तो घी का जला सकते हैं। अब दोनों में से आपके पास जो हो, जो उचित लगे आपको उसका जो है ना आप यूज़ कर सकते हैं। I hope आपको हमारा वीडियो पसंद आया है। लंबी बाती का आपको यूज़ करना है Lakshmi Deepak में। इस दीपक को आप शुक्रवार के दिन जला सकते हैं, आप चाहें तो इस दीपक को दिवाली वाले दिन जला सकते हैं, आप चाहें तो डेली इस दीपक को जला सकते हैं। दहलीज पर आप डेली इस दीपक को जलाइए, लक्ष्मी की आपके यहाँ कभी कोई कमी नहीं रहेगी। आप चाहें तो मंदिर के सामने जला सकते हैं। तो जैसी आपकी सुविधा हो उस हिसाब से देख लें आप। I hope आपको हमारा वीडियो बहुत अच्छा लगा है। बाद में इस बतासों का क्या करना है, बाद में इस बतासों को आप प्रसाद के रूप में खा लें। आपके यहाँ छोटे छोटे बच्चे हैं तो उनको दे दीजिए। पान के पत्ते को भी आप खा सकते हैं, पान का पत्ता सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है और ये तो प्रसाद का दीप पान का पत्ता है तो इसे आप खा लीजिए। और बर्तन को जो है ना डेली आपको साफ़ करना है, दीपक को आप डेली साफ़ करें, प्लेट को आपको डेली साफ़ करना है। और जिस जगह आपने स्वास्तिक वगैरह बनाया है उसको अच्छे से गीले कपड़े से पोंछ दें, फिर से जो है ना इस तरह से आपको बनाना है। I hope आपको हमारा वीडियो बहुत अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना। मिलेंगे आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। बहुत अच्छे अच्छे वीडियो जो है ना आप लोगों के लिए मैं लेकर आने वाली हूँ, आपके आने वाले जीवन में बहुत ज़्यादा काम आएंगे। राधे राधे, जय श्री राधे।